राम राम, सत श्री अकाल सारे भाइयों भाई। आपके अपने YouTube channel Sukhbir Dhanda dairy farm में आप सब भाइयों का स्वागत है। और जो भाई चैनल से नए जुड़े हैं वो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जो भाई फेसबुक पेज से जुड़ना चाहते हैं वो हरियाणा मुर्रा एसोसिएशन के नाम से जो फेसबुक पर पेज है उस पर अपनी फॉलो कर सकते हैं उसको। और आज आप सब भाइयों को एक दूसरे ब्यांत की झोटी दिखा रहे हैं और वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो में सारी डिटेल बताई जाएगी, भाव बताया जाएगा और भैंस की जो चुआई है वो भी आप सबको छोटी क्लिप बना के एक मिनट की दिखाई जाएगी। जिस भाई को पसंद आए वो भाई से संपर्क करना, ना पसंद आए तो भाई जी इनगौर कर देना। तो ये दूसरे ब्यांत की झोटी है जी। भाई का नाम है राकेश फौजी। एक वीडियो में इनकी पहले भी डाल चुका हूँ, आपने पहले देखी होगी। पहले ब्यांत की झोटी थी वो सेल हो गई थी और भाई की ये दूसरे ब्यांत की झोटी है। राकेश फौजी है, भाई का गांव है ढोकी, ढोकी कितलाना, भिवानी दादरी रोड पर भाई का गांव है और झोटी दूसरे ब्यांत की है। झोटी ने कटड़ी को जन्म दिया है जी और अभी छः दिन की ब्याई बताई भाई ने और ग्यारह किलो दूध है और चुआई की एक नंबर की है। उसकी वीडियो मैं लास्ट में दिखाऊं भी आपको। और वीडियो में मैं सभी भाइयों को एक ही बात कहता हूं, देखो कोई चाहे व्यापार करता है या किसान है या कुछ भी लगा लो भाई, आप जो पशु खरीदते हैं वीडियो में एक आपको ये दिखाना कि भाई वीडियो में आपने झोटी देख ली, आगे जाके पसंद करो अगले के घर पे, पशु अगले के घर पे जाके पसंद करो भाई। ये देखो कि भाई पशु कितना बड़ा है, छोटा है, चुआई कैसी है, दूध कितना है। दो टाइम, तीन टाइम, चार टाइम चुआई करके देखो भाई। और कल को ये ना हो कि भाई उस फलाना चैनल, चैनल पे हमने देखी थी झोटी ऐसी निकली वो निकली। देखो पैसे कमाने हैं भैंस बेचने वाले भाई ने और ख़रीदने वाले ने भैंस खरीदनी है, दूध पीना उस भाई ने खरीदने वाले ने।
मेरे को ठीक लगी झोटी, बे झोटी का ऑर्डर भी चौड़ा है। बस मेरे को एक थोड़ी ही वो लगी थी, वो भाई ने बताया कि भाई थोड़ा बाव बू का है या कुछ भी है, वो आप अपनी कंफर्म कर लें जाकर। भाई ने जब वीडियो डाली, ये देखें ये कटड़ी दिखा रहे हैं भाई जी कि भाई ये नाड़ुआ लटक रहा, छोटा नाड़ुआ कटिया हुआ कहते भाई छः दिन की ब्याई है आज कट भैंस है और बच्चा छः ही दिन का है। और चुआई चुई की तो एक नंबर की बताई, छोटे सींग की है, हाइट ज़्यादा बड़ी तो नहीं कह सकते वीडियो देखकर, भाई बीच की हाइट है और अडर उडर बहुत अच्छा है। और झोटी ठंडी भी ऐसी ही है कि भाई आराम से हाथ फेरो, कोई दिक्कत नहीं। भाई ने बताया कि भाई झोटी खाने पीने की भी बहुत बढ़िया है। अगर छः दिन की ब्याई है तो दूध भी चलो उम्मीद थोड़ी बहुत ऊपर कर सकते हैं, जितनी भी हो सकती वो उम्मीद के सहारे तो मैं तो नहीं कह सकता। क्या पता झोटी पंद्रह किलो दूध पे जाए, सोलह पे जाए, ये बारह पे रहे, वो अपनी संतुष्टि करके लो भाई। छोटे सींग की है, मीडियम हाइट है, कोई छोटी नहीं कह सकते, कोई ज़्यादा बड़ी नहीं कह सकते। ये देख सकते हैं कि भाई आप पूंछ भी मानो दो ढाई इंच सफ़ेद होगी। और आप भाई का नंबर दिया हुआ है, वो इनसे कंफर्म कर सकता है कि भाई चुआई तो मैं वीडियो में दिखा दूँगा कि भाई झोटी कैसी है। लेने वाला भाई भाव भी पूछेगा, भाव झोटी का भाई ने एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये रखा है। भाव ठीक लग गया। देखो जब भी मैंने वीडियो भाई की आपको आपके सामने देखने के लिए डाली है, और भाई के घर पर आप जाकर देख सकते हो, चार टाइम चुआई देखो भाई, पसंद आए तो झोटी लो, ना पसंद आए तो भाई अगला अपने पशु के साथ संतुष्ट, आप अपने घर पे आके संतुष्ट। ये देखें चुआई भी आपको दिखाई जा रही है। सुबह का टाइम है, मानो सुबह जब चुआई हुई थी मैंने भाई से बोला था भाई चुआई की वीडियो साथ में ज़रूर डालना। ये देखें जो उस वीडियो में थोड़ा थन लंबा दिख रहा था, इसी करके मैंने उसकी भी वीडियो मंगवाई है चुआई के टाइम की। भाई चुआई घर पर जाकर ज़रूर देखें, मैं किसी का माध्यम नहीं हूँ। मैं हर एक वीडियो में ये कहता हूँ, देखो ये देखें चुआई वैसे तो मोटी लग रही है बहुत अच्छी, और आप अपनी संतुष्टि करें। ये चारों थनों की भाई धार मार के दिखा रहा है। और आप सब भाइयों को वीडियो कैसी लगी सब भाई कमेंट में बताना भाई। वीडियो को अंत तक देखने के लिए सब भाइयों का तहे दिल से धन्यवाद है जी।